सभी का स्वागत है हिस्ट्री के चैप्टर फर्स्ट में, ईंट अस्थियाँ तथा मनके, part 3। Part 3 में जो हम देखेंगे वो देखेंगे इसमें सामाजिक भिन्नताएं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो STUDY4ARTS पर, तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें, शेयर करें। ठीक, चलिए चलते हैं। अब क्या देखो, पुरातत्वविदों ने जब हड़प्पा स्थलों पर या सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों पर खुदाई करनी स्टार्ट करी तो इन्होंने क्या सोचा कि इनके समाधान तरीके यानी सामाजिक भिन्नता किस तरीके से थे। तो इन्होंने दो चीज़ों से पता लगाया, एक समाधान और एक विलासिता। ठीक, समाधान और विलासिता की वस्तुएं, ठीक है, वो चीज़ से पता लगाया, ठीक, कि किस प्रकार से सामाजिक आर्थिक स्थिति थी। तो दूसरी चीज़ ये लोग कहते हैं कि पुरातत्वविदों का मानना है कि जैसे कि मिस्र के अंदर पिरामिड में दफनाने के साथ साथ उनको सारी चीज़ें के साथ दफनाया जाता था या फिर उनको रखा जाता था, उसी प्रकार से यहाँ भी इनको देखने को मिला है। खुदाई से पता चला है कि यहाँ पे दफनाने की प्रथा थी। कहाँ पे? हड़प्पा सभ्यता में दफनाने की प्रथा थी समाधान में। ठीक, उस दफनाने की प्रथा के साथ साथ इन्हों को कुछ चीज़ें भी मिली हैं, यानी कि वो कहते थे कुछ स्थानों पर मिट्टी के दफनाने के साथ साथ क्या रखा जाता था, मिट्टी के बर्तन रखे जाते थे, यानी कि जिसे मृतभांड कहते हैं। ठीक, आभूषण भी रखे जाते थे। ठीक, क्या करते थे, आभूषण भी रखे जाते थे। ठीक, सबों के साथ बहुमूल्य वस्तुएं भी रखी जाती थी, बहुमूल्य वस्तुओं को भी रखा जाता था वहां पर कि किस प्रकार से। ठीक है, ठीक, दूसरी चीज इनका जो मानना था शायद, शायद पुनर्जन्म पर विश्वास हो कि वो जिंदा होगा और क्या होगा कि जब जिंदा होगा तो वो किसी चीज को इन दोबारा चीजों को इस्तेमाल करेगा, इसलिए माना जाता है कि इनको रखा जाता था। अगर विलासिता की वस्तुएं देखें तो वहाँ पर समाधान के साथ साथ वहाँ पे क्या मिला है कि एक शीशा भी मिला है तांबे का। ठीक, वो सी चीज़ें। अब देखो विलासिता की वस्तुएं कहाँ से, मनकों से भी पता चलता है, कोई पत्थरों के मनके बना के पहनता था तो कोई हड्डियों के मनके बना के पहनता था। दूसरी चीज़, इन चीज़ों को जानने के लिए उन्होंने क्या करा, एक रोज़मर्रा की चीज़ों की लिस्ट बनाई, ठीक, और एक महंगी वस्तुएं बनाई, ठीक, जैसे रोज़मर्रा की चक्की, मृदभांड, सुइयाँ, ठीक है, ये सारी चीज़ें बनाई। जैसे कीमती वस्तु में इन्होंने क्या करा कि उन्होंने बना दी फोयंस बालू रंग की, ठीक, फोयंस मन के, ताकि क्या हो कि इस चीज़ को जानने में वो मिले कि किस प्रकार से महंगी वस्तुओं का इस्तेमाल भी होता था। और महंगी वस्तुओं को उनने इस चीज़ में रखा कि जिसको बनाने में ज़्यादा टाइम लगे, कठिनाइयाँ कठिनाइयों के साथ हो। तो इन्होंने इस तरीके से जाना कि वहाँ पर सामाजिक भिन्नताएं किस प्रकार से थी। समाधान के साथ साथ उन्होंने किस चीज़ को, बहुमूल्य वस्तुओं को भी दफनाना स्टार्ट करा। और उसके बाद सबों को दफनाने के साथ साथ इन्होंने शायद सोचा कि वो दोबारा से मरने के बाद उठे और उन चीज़ों का इस्तेमाल करें, यानी कि पुनर्जन्म के बारे में भी इनका विचार आता है। और दूसरी विलासिता की वस्तुओं में देखें तो हमें कहीं महंगी चीज़ें मिलती हैं, जैसे तांबे का शीशा दर्पण भी मिलता है खुदाई के दौरान। खुदाई के दौरान चक्कियाँ भी मिलती हैं जिसके दो पत्थर थे, एक तो उसको ज़मीन में गाड़ दिया जाता था और एक उसको आगे पीछे किया जाता था ताकि वो उनको पीसने का काम करे। ठीक, सुइयाँ थी वहाँ पर और कीमती वस्तुएं थी जैसे कि कार्नेलिया और फिर सेल खड़ी या फिर फोयंस जैसे बालुई रंग के पत्थर जिनको मन के बनाने में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। ठीक, महंगी वस्तुएं सिर्फ वहीं मिलती थी जो बड़े बड़े केंद्र थे, जैसे कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो। ठीक, ये सारी चीज़ थी। अब इसका जो अगली चीज़ जानते हैं वो हमें देखते हैं कि शिल्प उत्पादन क्या देखेंगे, शिल्प उत्पादन देखते हैं कि कैसा शिल्प उत्पादन वहां पर होता था। ठीक है, शिल्प उत्पादन का मुख्य जो केंद्र था वो चंदूदड़ो था। क्या था? चंदूदाड़ो इनका जो मुख्य केंद्र था। वहां पर शंखों की कटाई भी होती थी, किसी चीज की शंखों की। ठीक है, मोहर निर्माण भी होता था। क्या होता था? मोहर मोहर निर्माण भी होता था, बाट बनाना भी होता था, बाट का बनाना। ठीक है, क्या होता था? बाट का बनाना भी होता था। अब आप बोलोगे बाट क्या थे, है ना? हाँ बता दो। ठीक, तो लगभग यहाँ पे चंदूदाड़ो में तो जो था वो सात बस्तियों में था और शिल्प उत्पादन मोहनजोदड़ो लगभग बारह में था। ठीक, ये चीज थी वहां पर। तो हम बात कर रहे थे शिल्प उत्पादन की। ठीक, तो शिल्प उत्पादन जो है वो ना क्या होता था, सेल खड़ी मन के और कार्नेलियन पत्थर का इस्तेमाल करके ज़्यादा किया जाता था। जो सेल खड़ी होता था वो मुलायम होता था, मुलायम पत्थर होता था। ठीक, तो इसका इस्तेमाल आसानी से किया जाता था। ठीक, मन के बनाने में बनाते कैसे थे? दो या दो से अधिक पत्थरों को आपस में जोड़कर।
दो या दो से अधिक पत्थरों को जोड़कर ये मनके बनाते थे, जिसमें से क्या इस्तेमाल होता था, सेल खड़ी इस्तेमाल होती थी, कार्नेलियल होता था जो सुंदर लाल रंग का पत्थर होता था, स्फटिक का इस्तेमाल करते थे लोग, ठीक, कई सारी चीज़ों का इस्तेमाल करके क्या करा इन्होंने, शंखा भी इस्तेमाल करा, फोयंस का भी करा, पक्की मिट्टी का भी इस्तेमाल करा इस चीज़ को बनाने के लिए। ठीक, सेल खड़ी का इसलिए करते थे ज़्यादा प्रयोग क्योंकि ये मुलायम होता था, मुलायम का पत्थर होता था जिसको आसानी से वो क्या क्या आसानी से इसको मसला जा सकता था और आसानी से किसी भी ढाल में ढाल दिया जाता था। ठीक, और जो नागेश्वर और बालाकोट है वहाँ पर ना कड़ियाँ इत्यादि पाई गई हैं, नागेश्वर और बालाकोट में यहाँ पर पाई गई है। ठीक है, अब होता ये, ठीक, अब ये एक क्वेश्चन हमेशा आता है, क्या क्या जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वो इनका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी चलता था? बिल्कुल चलता था, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी चलता था, उनके मुख्य महाद्वीपों के साथ भी था, जैसे कि उपमहाद्वीपों के साथ भी था। एक एग्जांपल देता हूँ, ओमान। ओमान ओमान से वो क्या लाते थे? तांबा लाते थे। ठीक है, ओमान से तांबे का आयात करते थे। इसके संकेत हमें संकेत यहाँ से पाए जाते हैं कि वहाँ पे ओमान में ना एक मर्त बर्तन पाया जाता है जो कि इस टाइप पे मटके टाइप का होता है और उसके अंदर एक मिट्टी का लेप किया जाता था ताकि वो क्या करे कि पानी और कोई भी लिक्विड हो उसके अंदर ना रखा जाए, मतलब निकल ना जाए। काली मिट्टी की मूर्ति पर चढ़ाई जाती है, इससे हमें पता चलता है कि वहाँ पे क्या जाता था। उस टाइम पे इनके पास परिवहन के साधन क्या थे? बैलगाड़ी, जलमार्ग, क्या थे इनके पास? ये परिवहन के साधन थे इनके पास कि इससे जाते थे। दूसरा अफगानिस्तान, ठीक है, लोथल, गुजरात और नागेश्वर जोधपुर जैसी खेतड़ी संस्कृति से भी संपर्क मिलते हैं कि इस चीज़ से वहाँ से व्यापार करते थे। ये चीज़ है। अगर हम मोहनजोदड़ो की लिपि की बात करें, मोहनजोदड़ो में लिपि की बात करें तो लिपि लिखी तो जाती थी, लगभग जो अभी सबसे बड़ी लिपि मिली है उसमें 26 चिन्ह मिले हैं। कितने साइन मिले हैं? 26 साइन मिले हैं, जो कि पढ़ने में कोई अभी तक पढ़ी नहीं गई, उसे पढ़ी नहीं गई अभी तक। ठीक, दूसरी चीज कि ये दाईं से बाईं लिखी जाती थी। क्या? दाईं से बाईं लिखी जाती थी। ठीक है, जिसकी ओर इससे क्या पता ऐसा चलता है कि बाईं ओर जो जाते जाते क्या हुआ कि वो छोटी हो गई, ठीक, और दाईं ओर आती आती क्या हुई, वो सक्रिय रही, चौड़ी, जिससे पता चलता है कि यहाँ से इस्तेमाल किया जाता था। और अगर बांट के बारे में बात करें तो बांट करना सामान तोलने काम आता था, जैसे खरीद फरोख्त करने में, ठीक, उस चीज़ को करने में आता था। और इसका सिस्टम क्या सा था, दशमलव प्रणाली था, दो तीन छः, दो तीन दो चार आठ सोलह बत्तीस बारह हज़ार आठ सौ तक के दशमलव प्रणाली में चलता है। ठीक, ये चीज़ थी वहाँ पर। वहाँ पर तराजू के पलड़े भी होते थे, जैसे हमारे यहाँ पे तराजू के पलड़े होते हैं ना, वैसे वहाँ पे भी तराजू के पलड़े। ठीक, ये था। अब देखते हैं हड़प्पा सभ्यता का अंत कैसे हुआ था। सभ्यता का अंत, ठीक, माना जाता है कि जलवायु परिवर्तन हो जाना, ठीक, जलवायु परिवर्तन के साथ साथ उन्होंने जंगलों को ख़त्म कर दिया, जंगलों की कटाई कर दी, स्टार्ट कर दी, जंगलों की कटाई स्टार्ट कर दी। ठीक, नदियों का सूखना, प्राकृतिक आपदाएं, उसके बाद मार्ग बदलना नदियों का। ठीक, ये क्या माना जाता है कि ये माना जाता है कि उस प्रकार से इनका क्या हो सकता है, सभ्यता का, हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता का अंत हो सकता है, या फिर किसी एक राजा का दूसरे राज्यों पे आक्रमण कर देना। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि हम भी ऐसे वीडियो लाते रहे और हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। धन्यवाद मित्रों।